जैसा कि दोस्तों, मैं आप सभी को Class 9th science के अंतर्गत चैप्टर थर्ड परमाणु एवं अणु पढ़ा रहा हूँ और ये हमारा आज का सेकंड पार्ट है। यदि आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आप फर्स्ट पार्ट ज़रूर देख लीजिए। फर्स्ट पार्ट का लिंक मैंने आज के इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप फर्स्ट पार्ट को देख सकते हैं। तो यदि आप फर्स्ट पार्ट देख लेते हैं तो आपको आज का वीडियो अच्छे से समझ में आएगा। तो जैसा कि दोस्तों प्रीवियस वीडियो में हमने जाना कि परमाणु अत्यंत छोटे होते हैं और ये इतने छोटे होते हैं जिसकी हम परिकल्पना नहीं कर सकते। तो अब आपके दिमाग में बात चली होगी कि जब परमाणु इतने छोटे होते हैं तो क्या परमाणु का कोई द्रव्यमान हो सकता है? तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे परमाणु द्रव्यमान यानी कि एटॉमिक मास की। तो किसी भी परमाणु के द्रव्यमान को हम परमाणु द्रव्यमान कहते हैं, यानी कि किसी भी परमाणु के द्रव्यमान को ही उसका परमाणु द्रव्यमान कहते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि परमाणु अत्यंत छोटे होते हैं, तो यदि हमें परमाणु का द्रव्यमान ज्ञात करना होगा तो इसके लिए हमें कौन सी इकाई का प्रयोग करना होगा, यानी कि नेक्स्ट हम बात करेंगे कि परमाणु द्रव्यमान की इकाई क्या है। तो किसी भी परमाणु के द्रव्यमान को मापने के लिए हम जो इकाई यूज़ करते हैं उसे हम बोलते हैं A M U. A M U का फुल फॉर्म है एटॉमिक मास यूनिट, ठीक है। तो इंग्लिश में एटॉमिक मास यूनिट बोलते हैं और हिंदी में इसे हम परमाणु द्रव्यमान इकाई के नाम से जानते हैं। तो किसी भी परमाणु के द्रव्यमान को मापने के लिए हम ए एम यू का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बता दूँ कि आजकल ए एम यू को सिर्फ हम यू द्वारा ही प्रदर्शित करते हैं। तो जो पहले की बुक थी जिनमें परमाणु के द्रव्यमान के लिए जो यूनिट देता था वो ए एम यू लिखा होता था, लेकिन अब के जो बुक आती हैं उनमें परमाणु के द्रव्यमान की इकाई यू के रूप में प्रदर्शित की जाती है। तो इससे आप कंफ्यूज मत होइएगा, ए एम यू बोले या फिर यू बोले, बात एक ही है। तो यहाँ पर मैं यू का मतलब आपको बता दूँ, यू का मतलब है यूनिफाइड मास। तो अभी तक के डिस्कशन में हमने ये देखा कि जो परमाणु होते हैं, परमाणु अत्यंत छोटे होते हैं, इसलिए इनका जो द्रव्यमान है वो ग्राम मिलीग्राम में नहीं नापा जाता, वो नापा जाता है यू में, यानी कि यूनिफाइड मास में। तो यहाँ पर आपके दिमाग में बात चल रही होगी कि एक यू बराबर कितना होता होगा, यानी कि एक यू बराबर कितना। तो आइए समझते हैं कि एक यू बराबर कितना होता है। तो अगर हम बात करें एक यू के डेफिनेशन की, तो एक यू की डेफिनेशन के लिए कार्बन बारह समस्थानिक का प्रयोग किया गया है। तो कार्बन बारह क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। कार्बन बारह एक समस्थानिक है, यानी कि कार्बन का एक समस्थानिक है जिसमें कि कार्बन का परमाणु क्रमांक होता है बारह। अगर आपने समस्थानिक पढ़ा है तो आपको समस्थानिक पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। समस्थानिक वे तत्व होते हैं जिनमें कि परमाणु क्रमांक समान होते हैं परंतु परमाणु भार भिन्न भिन्न होते हैं। जैसे अगर हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, one H one, one H two, one H three, जिन्हें हम प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम के नाम से जानते हैं। वही बात करते हैं अगले एग्जाम्पल की, तो कार्बन के तीन समस्थानिक कार्बन बारह, कार्बन तेरह और कार्बन चौदह हैं। इनमें सभी का जो द्रव्यमान है क्रमशः बारह, तेरह और चौदह है, परंतु यदि हम इनके परमाणु क्रमांक को देखें तो तीनों के परमाणु क्रमांक क्या होते हैं, छः होते हैं। तो ये थे समस्थानिक। तो समस्थानिक के बारे में आगे अगले चैप्टर में हम डिटेल से जानेंगे। यहाँ पर बस मैंने आपको रफली समझा दिया है कि आप इसको समझ जाइए कि समस्थानिक होते क्या है। बस यहाँ पर आप इतना समझ लीजिए कि कार्बन बारह एक विशेष प्रकार का तत्व है जिसमें कि कार्बन का परमाणु भार है बारह। तो आइए अब हम देखते हैं कि एक यू का मतलब यानी कि एक यू कितने बराबर होता है और इसकी परिभाषा क्या है। तो कार्बन बारह समस्थानिक के एक परमाणु के द्रव्यमान के एक बटे बारहवें भाग को एक यू कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर आपके दिमाग में चल रहा है कि एक यू बराबर कितना, तो एक यू के लिए आप अपने दिमाग में कल्पना करिए कि कार्बन बारह का एक परमाणु है और इस परमाणु को हम समान रूप से बराबर भागों में विभाजित कर देंगे। तो जब हम इसे समान समान रूप से बारह भागों में विभाजित करेंगे तो इसमें जो एक टुकड़े का जो भार होगा वही एक यू के बराबर होगा। यानी कि हम इस प्रकार से कह सकते हैं कि एक यू बराबर होगा कार्बन बारह के एक परमाणु के द्रव्यमान बटे बारह के, यानी कि कार्बन बारह के एक परमाणु का द्रव्यमान निकालेंगे और उसमें बारह से भाग करेंगे तो जो वैल्यू आएगी वो एक यू के बराबर होगी। तो आइए हम कुछ तत्वों के परमाणु द्रव्यमान को देखते हैं। तो जैसे हम बात करें हाइड्रोजन की, तो हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान होगा एक यू. तो यू आप लिखेंगे, आप याद रखिएगा कि जो परमाणु द्रव्यमान होगा उसका मात्रक क्या होगा, यू होगा। आइए और भी उदाहरण देखते हैं। तो हाइड्रोजन का वन यू, जैसा कि मैंने बताया, कार्बन का बारह यू होगा, वहीं नाइट्रोजन का चौदह यू होगा। वही बात करें हम ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन का सोलह यू होगा, सोडियम का तेईस यू होगा। बात करें मैग्नीशियम की, तो मैग्नीशियम का चौबीस यू होगा। वहीं बात करें सल्फ़र की, तो सल्फ़र का बत्तीस यू होगा। क्लोरीन का होगा पैंतीस दशमलव पाँच यू और कैल्शियम का होगा चालीस यू. तो ये सभी इम्पॉर्टेंट है, इन सभी का आप परमाणु द्रव्यमान याद कर लीजिए। आइए अब उदाहरण के द्वारा समझते हैं कि कैसे हम यौगिकों के परमाणु द्रव्यमान की गणना करेंगे। तो जैसे हम बात करें एच टू ओ की, कि एच टू ओ का परमाणु द्रव्यमान क्या होगा, तो हम सभी जानते हैं कि जल में दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन परमाणु होता है। तो जैसा कि पीछे हमने देखा कि हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान होता है एक यू और ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है सोलह यू.
अतः जल जिसमें कि हाइड्रोजन के दो परमाणु और ऑक्सीजन के एक परमाणु होते हैं, तो जल का आणविक द्रव्यमान यानी कि मॉलिक्यूलर मास होगा दो गुणे एक प्लस एक गुणे सोलह का योग। तो यहाँ पर दो गुणे एक इसलिए लिखा गया है कि दो का मतलब है हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पर दो है और एक इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान है एक यू. उसी तरह बात करें ऑक्सीजन की, तो यहाँ पर एक इसलिए लिखा है क्योंकि ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या है एक और सोलह यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि एक परमाणु का जो परमाणविक द्रव्यमान है वो है सोलह। तो जब आप इसे ऐड करेंगे तो आपका आएगा एटीन यू, यानी कि जल का आणविक द्रव्यमान होगा अट्ठारह यू. आइए एक और उदाहरण के द्वारा समझते हैं। तो हम निकालते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल का यानी कि एच टू एस ओ फोर का आणविक द्रव्यमान। तो हम देख सकते हैं कि एच टू एस ओ फोर में हाइड्रोजन के दो परमाणु, सल्फर के एक परमाणु और ऑक्सीजन के चार परमाणु हैं। तो एच टू एस ओ फोर का आणविक द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए हमें सबका परमाणविक द्रव्यमान पता होना चाहिए। हाइड्रोजन का एक यू, सल्फर का बत्तीस यू, ऑक्सीजन का सोलह यू. तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि एच टू एस ओ फोर में हाइड्रोजन के दो परमाणु यानी कि दो गुणे एक, सल्फर का केवल एक परमाणु है तो सिर्फ हम बत्तीस लिखेंगे, ऑक्सीजन के चार परमाणु हैं तो लिखेंगे चार गुणे सोलह, और जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा नाइन्टी एट यू, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल का आणविक द्रव्यमान होगा अंठानवे यू. तो दोस्तों आप हमें पोटेशियम कार्बोनेट यानी कि के टू सी ओ थ्री के आणविक द्रव्यमान को ज्ञात करके कमेंट में बताइएगा। तो आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा ताकि मैं समझ पाऊँ कि क्या आपको आणविक द्रव्यमान ज्ञात करना आ गया। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इसे शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिएगा और ऊपर की ओर जो ऑल का ऑप्शन है उसे सेलेक्ट कीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप पर पहुँचे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।